तो गाइज़ आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं iQOO की तरफ से आने वाले अपकमिंग 5G स्मार्टफोन्स के बारे में। तो यहाँ पर iQOO की तरफ से दो नए स्मार्टफोन्स लॉन्च किए जाने वाले हैं, iQOO 9 और iQOO 9 Pro, और ये 5 जनवरी 2022 को चाइना के अंदर लॉन्च किए जाने वाले हैं। और iQOO 8 सीरीज़ तो आपको इंडिया के अंदर नहीं देखने को मिली थी, but most probably iQOO 9 series आपको यहाँ पर इंडिया में बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाली है एंड हो सकता है जनवरी 2022 में ही आपको देखने को मिल जाए। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं iQOO 9 Pro के बारे में, फुल डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं क्या क्या इसकी स्पेसिफिकेशंस रहेंगी और बाकी सब चीज़ों के बारे में भी इसके ऊपर बात करने वाले हैं हम डिटेल में। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करने वाले हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइन के बारे में। तो बिल्ड क्वालिटी आपको यहाँ पर सॉलिड देखने को मिलने वाली है, फुल ग्लास की बिल्ड रहेगी, ग्लास का यहाँ पर बैक रहने वाला है, ग्लास का ही फ्रंट रहेगा, एल्यूमिनियम का फ्रेम रहने वाला है। तो बिल्ड क्वालिटी आपको सॉलिड देखने को मिलने वाली है। और बैक में यहाँ पर आपको एंटी ग्लेयर मैट ग्लास देखने को मिलने वाला है। फ्रंट में कौन सा ग्लास रहने वाला है ये तो अभी पता नहीं चला है, ये तो लॉन्च के टाइम पर ही पता चलने वाला है। तो बात करते हैं यहाँ पर इसकी डिज़ाइन की। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कैमरा आइलैंड जो है इसका थोड़ा सा बड़ा रहने वाला है, कैमरा आइलैंड यहाँ पर अच्छा दिया गया है। और जो इसके बैक आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको यही सेम जो है iQOO 8 Pro में भी देखने को मिली थी, जो इसका BMW वाला एडिशन है, तो यही आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। बात करें यहाँ पर इसकी डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको 6.78 इंचज़ का डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है, एमोलेड डिस्प्ले रहेगा। उसी के साथ में यहाँ पर रिजोल्यूशन की बात करें तो 2K रिजोल्यूशन रहने वाला है और साथ में आपको यहाँ पर 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलने वाला है। तो गेमिंग और कंटेंट वॉचिंग दोनों के लिए डिस्प्ले अच्छी रहने वाली है। बात करें यहाँ पर इसके प्रोसेसर की, तो यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 देखने को मिलने वाला है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, 4 नैनोमीटर के ऊपर बना हुआ है, काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर रहने वाला है यहाँ पर। तो परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी तगड़ी यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। बात करें यहाँ पर इसके कैमरास की, तो यहाँ पर कंपनी की तरफ से स्टेटमेंट निकल कर आई है कि इसके अंदर आपको 150 डिग्री वाला वाइड एंगल लेंस देखने को मिलने वाला है। उसके अलावा लीक्ड स्पेक्स की बात करें तो यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलने वाला है, सैमसंग का सेंसर रहेगा। उसके अलावा बात करें एक और 50 मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिलने वाला है जो कि वाइड एंगल लेंस रहेगा। और उसके अलावा एक और कैमरा आपको देखने को मिलने वाला है जो रहने वाला है 16 मेगापिक्सल का। उसके बारे में अभी ये नहीं पता वो किस चीज़ का रहने वाला है, मोस्ट प्रोबेबली वो पोर्ट्रेट मोड में रहेगा। और उसके अलावा यहाँ पर आप 4K और 8K दोनों में रिकॉर्ड कर सकते हो, 8K में 24 FPS पर और 4K में आप यहाँ पर 60 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हो। बात करें यहाँ पर इसके फ्रंट कैमरा की, तो यहाँ पर आपको एक सिंगल कैमरा देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का, उससे आप 4K तक रिकॉर्ड कर सकते हो। तो कैमरा क्वालिटी यहाँ पर ओवरऑल सुपर्ब देखने को मिलने वाली है आपको। तो बात करें यहाँ पर इसकी बैटरी कैपेसिटी की, तो यहाँ पर आपको 4700 mAh की बैटरी कैपेसिटी देखने को मिलने वाली है। उसके अलावा आपको यहाँ पर 120 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। फास्ट चार्जर आपको बॉक्स के अंदर भी देखने को मिलने वाला है। तो फास्ट चार्जिंग यहाँ पर तगड़ी देखने को मिलने वाली है और उसी के साथ में आपको यहाँ पर 50 वाट की वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। तो चार्जिंग के लिए आपको यहाँ पर USB type C देखने को मिलने वाला है और 3.5 mm के जैक आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलने वाला।
तो ओवरऑल स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी तगड़ी स्पेसिफिकेशंस देखने को मिलने वाली हैं। वेरिएंट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये तीन वेरिएंट्स के अंदर लॉन्च होने वाला है, eight plus two fifty six, twelve plus two fifty six और twelve plus five hundred twelve G B. और प्राइस रिलेटेड यहाँ पर कोई भी इन्फॉर्मेशन अभी नहीं आई है। सो आई होप आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई है। अगर पसंद आई तो प्लीज़ इसे like करें, share करें। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को subscribe भी कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लीजिए।